हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक पेज computer gyan book. दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस पेज में। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक्सेल में आप लोग जो है progress bar कैसे तैयार करोगे, कैसे बना सकते हो। ये एक एडवांस ट्यूटोरियल है, इसके ऊपर काफ़ी वीडियो आपको मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको इजी तरीके से इसके बारे में बताऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, ताकि आपको progress bar बनाना आ जाए, progress bar आप बनाना सीख जाओ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, मेरे जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक और यूट्यूब, इनके ऊपर आप मुझे फॉलो कर लीजिए, क्योंकि इनके ऊपर मैं कंटेंट डाल, डालता रहता हूँ। अगले वीडियो में मैं आपको मेरा व्हाट्सएप ग्रुप प्रोवाइड करवा दूंगा लिंक, तो आप वहां पे मुझसे जुड़ सकते हो और उसके ऊपर जानकारी आपको मिलती रहेंगी छोटी-छोटी पोस्ट के माध्यम से, तो आप वहां पे भी मुझसे जुड़ सकते हो। तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो आज का और देखते हैं progress bar कैसे बनाया जाता है। देखिए दोस्तों, progress bar बनाने के लिए आपके पास में कुछ इस प्रकार का डाटा होना चाहिए, जो कि ये डाटा आप देख रहे हो, इस तरीके से आपके पास डाटा होना चाहिए। देखिए दोस्तों, अभी मैं आपको एक सिंपल बता रहा हूँ, उसके बाद में मैं आपको क्लिक वाला बताऊंगा, जिसमें चेक बॉक्स वाला चेक मार्क आप करोगे वैसे वैसे इसमें progress bar में यहाँ पे आपको रीडिंग देता रहेगा। तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अगर आप कमेंट करोगे तो। तो दोस्तों हमारे पास कुल 10 स्टूडेंट हैं और यहाँ पे इनका स्टेटस दिखा रहा है और यहाँ पे इनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट दिखा रहा है। स्पेलिंग अगर कोई मिस्टेक है तो दोस्तों इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, अगर कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक है तो। तो दोस्तों ये आपके पास में डाटा होना चाहिए, तो इस डाटा को हम थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं और थोड़ा सा इसको सही कर लेते हैं और फिर हम आपको बताते हैं कि इसके लिए आपको करना क्या होगा। तो दोस्तों इसके लिए देखिए, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है ऊपर वाली रो को और इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेना है। बोल्ड करने के बाद आपको यहाँ पे एक कलर डाल देना है, जैसे कि मैंने ये कलर डाल दिया है। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ, ये मैंने कलर डाल दिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ बॉर्डर में जाना है और ऑल बॉर्डर इस पर अप्लाई कर देना है। ये हमने इस पर बॉर्डर अप्लाई कर दिया। अब देखो यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई हो चुका है, जो कि मैंने ग्रीन कलर का बॉर्डर यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है। ये देखो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर सेलेक्ट कर रखा है। इसके बाद में यहाँ पे ये जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है, इस कॉलम को आपको सेलेक्ट कर लेना है। ये कॉलम और इसमें जो 40% 20% ये आपको पहले से ही लिखना है, ये लिखा हुआ नहीं आएगा, ये आपको पहले से लिखना है। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पे इसका रेंज जो है वो सेलेक्ट कर रखा है हमने, ये रेंज यहाँ पे दे रखा है। अभी दोस्तों इसके अंदर हमें क्या करना है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ये conditional formatting के बारे में पढ़ाया होगा, जहां भी आप पढ़ने गए हो, जहां भी आप सीखने गए हो, वहां पे आपको इस conditional formatting के बारे में पढ़ाया है। लेकिन दोस्तों आपको इतना नहीं पढ़ाया होगा जितना कि इसमें ऑप्शन होते हैं। इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं जो आप कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन हैं, अनगिनत ऑप्शन है। तो एक ऑप्शन मैं आपको आज बता देता हूं जिससे आप इसका जो है अलग ही यूज देखोगे।
तो आपको क्या करना है, conditional formatting में चले जाना है। अभी आपको यहाँ पे न्यू रूल है, इसके ऊपर जाना है। न्यू रूल पे जाने के बाद यहाँ पे पहला ऑप्शन है format all cell based on their values, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। ये जो यहाँ पे कॉलम है, ये वाला फॉर्मेट स्टाइल, इस कॉलम पे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे अभी टू कलर स्केल दिखा रहा है, आपको यहाँ पे जाना है, इसके अंदर चले जाना है और जाने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है डाटा बार। डाटा बार आप सेलेक्ट कर लोगे, ये डाटा बार मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे दो वैल्यू दिखाएगा, एक मिनिमम दिखाएगा, एक मैक्सिमम दिखाएगा। इस मिनिमम वैल्यू पे हम टिक करेंगे। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना नंबर। नंबर मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पे आपको वैल्यू जीरो रखना है। ये मिनिमम वैल्यू जीरो, मतलब जीरो होगा तो कुछ नहीं दिखाएगा। फिर यहाँ पे आपको मैक्सिमम वैल्यू में जाना है और यहाँ पे नंबर सेलेक्ट करना है। ये नंबर सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे कि जीरो लिखा हुआ है। अगर मैं यहाँ पे वन टाइप कर देता हूँ तो इसका मतलब होता है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। टू टाइप करोगे तो मतलब दो सौ परसेंट। तो अभी वन टाइप किया तो मतलब हंड्रेड परसेंट है। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है बार अपीयरेंस, ये वाला ऑप्शन है यहाँ पे बार अपीयरेंस, इसके अंदर आपको चले जाना है। इसके अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे सॉलिड कलर दिखा रहा है, सॉलिड कलर के जस्ट सामने कलर दिखा रहा है। इस कलर पे आपको टिक करना है और इसमें आपको ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेना है। लाइट ग्रीन कलर मैंने बॉर्डर में सेलेक्ट किया था, तो मैं यहाँ पे भी लाइट ग्रीन कलर ही सेलेक्ट करूंगा। तो मैंने ये लाइट ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सीधा आपको यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप देखोगे कि आपके सामने डाटा बार बन के आ चुका है। अब दोस्तों जैसे ही मैं इनमें वैल्यू में चेंजमेंट करूंगा तो आप यहाँ पे देखोगे कि इसके डाटा बार में परिवर्तन होगा। जैसे मैं यहाँ पे 60% टाइप करता हूँ तो देखो 60% यहाँ पे चेंज हो गया। अगर मैं यहाँ पे एक परसेंट करता हूँ तो देखो बिल्कुल लो डाटा यहाँ पे दिखा रहा है। अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ 99% तो देखो आधा खाली दिखा रहा है। अब देखो दोस्तों इसका थोड़ा सा और मैं आपको थोड़ा एडवांस तरीका बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर से conditional formatting में जाना है, यहाँ पे मैनेज रूल में जाना है। ये जो ऑप्शन है ना मैनेज रूल, इसके ऊपर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद <clears throat> आपको यहाँ पे डाटा बार पे टिक करना है। जैसे ही डाटा बार पे टिक करोगे ये आपके सामने खुल जाएगा। अभी यहाँ पे देखो डायरेक्शन दिखा रहा है, यहाँ पे डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट ऐसे दिखा रहा है, लेकिन ये तभी हो पाएगा जब आप यहाँ पे टू कलर सेलेक्ट करोगे। तो जैसे मैंने ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट किया, ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं अभी लेफ्ट टू राइट कर रहा हूँ, तो आप देखोगे कि ये left to right gradient colour दिखा रहा है। देखो अभी लेफ्ट साइड में ज़्यादा गहरा कलर दिखा रहा है और राइट साइड में कम गहरा दिखा रहा है। अभी मैं दोबारा से इसी में जाता हूँ conditional formatting में, फिर मैनेज रूल में जाता हूँ और फिर यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ और करने के बाद मैं यहाँ पे दोबारा से जाता हूँ और इसको मैं करता हूँ right to left. Right to left किया और ओके कर दिया। ओके जैसे ही मैं करूँगा तो देखो अभी ये राइट साइड से फील होके आ रहा है।
तो देखो ये थोड़ा सा एडवांस ऑप्शन था जो कि मैं सोचा कि आपको बता दूं, तो मैंने ये आपको बता दिया। इसके ऊपर डबल क्लिक दोबारा करेंगे और यहाँ पे हम सॉलिड कलर सेलेक्ट कर लेंगे और इसको लेफ्ट यहाँ पे कॉन्टेस्ट ही रखेंगे और ओके कर देंगे, तो ये पहले जैसा हो जाएगा। इसे आप रेड कलर में भी कर सकते हो। आप इसे दोबारा से सेलेक्ट करोगे, दोबारा से सेलेक्ट करने के बाद conditional formatting में जाओगे, मैनेज रूल में जाओगे, यहाँ पे डबल क्लिक करोगे और यहाँ से आप कलर सेलेक्ट करोगे रेड, ओके करेंगे, फिर से ओके करेंगे तो ये देखो रेड कलर में भी आपको शो करेगा। तो दोस्तों ये वीडियो था और आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो वीडियो को आप थोड़ा सा दोबारा से देख लीजिए। ये एक प्रोग्रेस रिपोर्ट है जो आप इस तरीके से बना सकते हो और ये आपको कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ती है जब भी आप किसी कंपनी में काम करते हो या ऑफिस में काम करते हो या किसी स्कूल में काम करते हो, तो उस वक्त आपको ये प्रोग्रेस रिपोर्ट बनानी पड़ती है। तो आप इस तरीके से बना सकते हो उसके परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है। किसी के 40% आए हैं, 60% आए हैं, 99% आए हैं, तो उस हिसाब से आप ये progress bar तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। और दोस्तों आप वीडियो को शेयर नहीं करते हो, मैं आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ। अभी मैं आपके लिए एडवांस ट्यूटोरियल ही लेके आऊँगा, जो एक्सेल के एडवांस वीडियो है वो मैं आपके लिए लेके आऊँगा। तो वो मैं तभी चालू करूँगा जब आप इन वीडियोज़ को शेयर करोगे, इन वीडियोज़ को दोस्तों को शेयर करोगे और इन वीडियोज़ पे लाइक करोगे और कमेंट करोगे, तभी मैं आपके लिए एडवांस वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए चेक बॉक्स वाला लेके आ रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसके ऊपर लाइक परफॉर्मेंस देख करके ही मैं वो चेक बॉक्स वाला वीडियो इसी तरीके से इसी मेथड को यूज करके आपको बना के दिखाऊंगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक आप वीडियोज़ को शेयर कीजिए और इन्जॉय कीजिए हमारे कंटेंट्स को। और हमारे जो सोशल मीडिया लिंक्स हैं आप उस जगह पे भी जुड़ जाइए ताकि आप हमसे अपडेट रहें नई वीडियोज़ के बारे में, न्यू पोस्टें जो हम डालते रहते हैं उनके बारे में। और दोस्तों ग्रुप जो है व्हाट्सएप ग्रुप है वो मैं आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप वहां से मेरे से जुड़ सकते हो। तो मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक दोस्तों आप इन वीडियोज़ को शेयर कीजिए। Thank you.